तो <clears throat> मैंने आपको समझाया कि फॉस्फोराइलेशन दुनिया में तीन ही प्रकार का है, photophosphorylation, oxidative phosphorylation, substrate level phosphorylation. Substrate level phosphorylation मैंने आपको समझा दिया। समय आ गया है Photophosphorylation. क्या मैं पीपी लिख दूंगा तो समझ जाओगे? Photophosphorylation और Oxidative-phosphorylation को समझने का। वैसे तो Photophosphorylation और Oxidative-phosphorylation को हम काफी डिटेल में पढ़ने वाले हैं। इसको पढ़ने वाले हैं फोटोसिंथेसिस चैप्टर में और इसको पढ़ने वाले हैं सेलुलर रेस्पिरेशन चैप्टर में। बट हाँ, अगर चर्चा हुई है तो थोड़ी बहुत चर्चा आज करेंगे। दोनों ही एटीपी सिंथेसिस का जरिया है। आप जानते हैं ये केवल फोटोसिंथेटिक सेल में होता है, ये फोटोसिंथेटिक सेल में भी होता है, नॉन फोटोसिंथेटिक सेल में भी होता है, दोनों में होता है Oxidative-phosphorylation. मगर कुछ सिमिलैरिटी है इस दोनों में और कुछ डिफरेंसेस है इस दोनों। सिमिलैरिटी क्या है पहले इसकी चर्चा करते हैं। दोनों ही प्रोसेस के दौरान एटीपी सिंथेस की जरूरत है। दोनों ही प्रोसेस के दौरान एटीपी सिंथेस की जरूरत है। दोनों ही प्रोसेस के दौरान इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जरूरत है। क्या होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम? धैर्य रखिए, अभी जस्ट मैं आपको बताऊंगा। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जरूरत है, इसका ब्रैकेट में मैं, मैं लिख देता हूं, इलेक्ट्रॉन कैरियर की जरूरत है, इलेक्ट्रॉन कैरियर की जरूरत है। ये तो है सिमिलैरिटी। और सुन लो कान खोल के, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हवा में नहीं चलता है, उसके लिए मेम्ब्रेन सिस्टम का पाया जाना जरूरी है। तो दोनों ही प्रोसेस के लिए मेम्ब्रेन सिस्टम का पाया जाना जरूरी है, दोनों ही प्रोसेस के लिए मेम्ब्रेन सिस्टम का पाया जाना जरूरी है। ये तो हुआ सिमिलैरिटी। चाहे हो Photophosphorylation, चाहे हो Oxidative-phosphorylation, दोनों ही प्रोसेस के दौरान एटीपी सिंथेस का होना जरूरी है, ईटीएस का होना जरूरी है, मेम्ब्रेन सिस्टम का होना जरूरी है। और दोनों ही प्रोसेस के दौरान होगा कीमोसिंथेसिस। क्या होगा? केमियोस्मोसिस। केमियोस्मोसिस दोनों ही प्रोसेस के दौरान होगा केमियोस्मोसिस। केमियोस्मोसिस क्या होता है, धैर्य रखिए, मैं आपको काफी डिटेल में पढ़ाऊंगा। अभी तो बस याद रख लो ना, केमियोस्मोसिस नाम का कोई चीज होता है, ठीक है। तो ये तो क्या हुआ सिमिलैरिटी। अब समझिए डिफरेंसेस। पहला डिफरेंसेस कोई बता सकता है? हम्म,
सर इसमें फोटोफॉस्फो में सर सोलर एनर्जी इसका सोर्स होगा।
हाँ, इसमें source of energy solar light है और इसमें source of energy oxidation of organic compound है।
oxidation से Yes.
ठीक है, ये हुआ पहला डिफरेंस। दूसरा एक डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है समझना से। मैं जो बात कर रहा हूं कि ईटीएस के लिए मेम्ब्रेन सिस्टम चाहिए, मेम्ब्रेन सिस्टम चाहिए, दोनों में मेम्ब्रेन सिस्टम है, ये तो सिमिलरिटी है कि दोनों में मेम्ब्रेन सिस्टम है, बट मेम्ब्रेन सिस्टम दोनों का अलग अलग है, ये डिफरेंसेस है। अरे भाई समझो यार, दोनों ही लोग कमाने वाले लोग हैं, तो इसका मतलब दोनों ही घर के गार्जियन होंगे, ये सिमिलरिटी है। लेकिन कोई करोड़ों में कमाता है, कोई लाखों में कमाता है, ये डिफरेंसेस है। समझ पा रहे हो क्या? समझ रहे हो? तो दोनों में मेम्ब्रेन सिस्टम जरूरी है, ये सिमिलरिटी है। लेकिन इसका मेम्ब्रेन सिस्टम जो है वो अगर यूकैरियोटिक है तो अलग, प्रोकैरियोटिक है तो अलग, इसका भी मेम्ब्रेन सिस्टम यूकैरियोटिक है तो अलग और प्रोकैरियोटिक है तो अलग। इसका जो मेम्ब्रेन सिस्टम यूकैरियोट्स में है वो बेसिकली इनर माइटो सॉरी यूकैरियोट्स में थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन ऑफ ग्रेना है। ग्रेना आप जानते हैं ना, कई सारे थाइलाकॉइड जब अरेंज करके ग्रेना बनाया था क्लोरोप्लास्ट में, याद है ना? और प्रोकैरियोट्स है अगर तो वो वो क्रोमेटोफोर है, वो कौन है? क्रोमेटोफोर है, ठीक है। अगर Oxidative-phosphorylation की बात करें, उसमें मेम्ब्रेन सिस्टम की बात करें, उसमें यूकैरियोट्स की बात करें, तो वो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पर लोकेटेड है मेम्ब्रेन सिस्टम। और अगर प्रोकैरियोट्स की बात करें तो मीजोसोम पर लोकेटेड है क्या? मेम्ब्रेन सिस्टम। बोलो, तो ये बात तो आपको अंडरस्टूड होना चाहिए ना कि जैसे मैंने माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन का चर्चा किया या क्लोरोप्लास्ट के थाइलाकॉइड का चर्चा किया, वो तो यूकैरियोट्स में ही होगा, अंडरस्टूड है। रही बात कि यहाँ पे Oxidative-phosphorylation में मीजोसोम चाहिए और यहाँ पे क्रोमेटोफोर चाहिए, क्योंकि फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड पिगमेंट क्रोमेटोफोर पिगमेंट वगैरह का एसोसिएशन है क्रोमेटोफोर। और मीजोसोम एक्चुअली सेल मेम्ब्रेन का फोल्डिंग है अंदर की तरफ, साइटोप्लाज्म की तरफ। समय आने पे स्ट्रक्चर भी दिखाऊंगा मैं, ठीक है। तो ये तो क्या हुआ डिफरेंसेस, ब्लू वाला और ग्रीन वाला डिफरेंसेस, रेड वाला सिमिलैरिटी। बाकी प्रोसेस को मैं यहाँ ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि ये काफी डिटेल हम लोग पढ़ने वाले हैं। एक थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ फोटो से, Photophosphorylation में क्या होता है, ओवरव्यू देता हूँ, सुन लो। होता क्या है कि ये जो आप थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन या क्रोमेटोफोर की बात कर रहे हैं, चलो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन की बता देते हैं। यहाँ पे पिगमेंट होता है, पिगमेंट का ग्रुप होता है जिसको बोलते हैं फोटो सिस्टम, ठीक है। जब सोलर लाइट इस पे गिरती है ना, तो सोलर लाइट की मदद से इसके इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाते हैं, वो फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब बोलोगे इसका ऑक्सीडेशन हुआ है ना, इस दौरान इस फोटो सिस्टम का इलेक्ट्रॉन इजेक्शन जरूर हुआ है, मगर इसको आप ऑक्सीडेशन इसलिए नहीं बोल सकते हैं क्योंकि सनलाइट की प्रेजेंस में हुआ है। हाँ, इसको आप इलेक्ट्रॉन इजेक्शन कह सकते हैं। अगर ये किसी एंजाइम की प्रेजेंस में होता तब आप बोलते कि केमिकल प्रोसेस है और तब उसको आप ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहते हैं। लेकिन चूंकि ये सोलर लाइट की प्रेजेंस में हुआ है, इसको आप ऑक्सीडेशन केमिकली नहीं कहना, आप इसको कहना कि सनलाइट की प्रेजेंस में इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन हुआ है और ये भी फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन एनर्जी रिलीज कर रहा है, अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन एनर्जी रिलीज कर रहा है, कुछ एनर्जी तो रिलीज कर रहा है, और इसमें इतनी एनर्जी है कि इस इलेक्ट्रॉन को कोई दूसरा सिस्टम खाने के लिए तैयार बैठा है। और दूसरा क्या, दूसरे सिस्टम सीरीज में तैयार बैठे हैं। वो पहले कह रहा है मैं खाऊंगा, फिर दूसरा नंबर पे उससे कम खाने वाला, उससे कम खाने वाला, सबसे ज्यादा भूख इसको, फिर इसको, इसको, इस तरीके से इलेक्ट्रॉन के खाने नहीं, सबसे कम भूख इसको, देन इसको, देन इसको, सबसे ज्यादा भूख कर लास्ट में। इस तरीके से इस इलेक्ट्रॉन को यहां से निकलने के बाद वो पूरे इलेक्ट्रॉन कैरियर जो है उससे फ्लो कराया जाएगा फाइनली। और इस दौरान आप यकीन नहीं करेंगे कि इस इलेक्ट्रॉन को फ्लो करा करा के एक्चुअली प्रोटॉन ग्रेडियंट जमा किया जाता है। पूरा डिटेल पढ़ाऊंगा। और उस प्रोटॉन ग्रेडियंट से एटीपी का सिंथेसिस होता है। प्रोसेस कहलाता है केमियोस्मोसिस। मैं एक ओवरव्यू दिया हूं, बाकी इसको डिटेल में पढ़ेंगे फोटोसिंथेसिस में। तो फोटो सिस्टम से इलेक्ट्रॉन जो एक्साइट हुआ है, कहानी वहां से शुरू होती है, इसलिए कहते हैं Photophosphorylation. फाइनली उसी से, उसी की वजह से इलेक्ट्रॉन एक्साइट हुआ, इलेक्ट्रॉन में जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो लाइट एनर्जी ही है, उसी इलेक्ट्रॉन को खाने के लिए कई सारे इलेक्ट्रॉन कैरियर सीरीज में अर्जेंट हैं, उसी अरेंज्ड इलेक्ट्रॉन कैरियर को ही इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम कहते हैं। और फाइनली इसकी वजह से प्रोटॉन ग्रेडियंट का जमावड़ा होगा और उसकी वजह से एटीपी का सिंथेसिस होगा, Photophosphorylation. ठीक है, अब आते हैं ऑस्मोटिक फॉस्फोर, Oxidative-phosphorylation का ओवरव्यू समझो, डिटेल पढ़ेंगे सेलुलर रेस्पिरेशन में, ओवरव्यू समझो। यहाँ किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड का करा, ऑर्गेनिक कंपाउंड का हुआ ऑक्सीडेशन, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड के ऑक्सीडेशन से कोई प्रोडक्ट बन गया। इस दौरान को, इस दौरान डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम रहा होगा, को एंजाइम ऑफ डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम का क्या हो गया, रिडक्शन, और वो बन गया रेड्यूस्ड कोएंजाइम। क्या बन गया, reduced coenzyme, NADH2, FADH2, hello, है ना, कि क्योंकि ऑक्सीडेशन प्रोसेस है, सेलुलर रेस्पिरेशन का प्रोसेस है, ठीक है। अब ये रेड्यूस्ड कोएंजाइम का होता है ऑक्सीडेशन, यूकैरियोट्स में इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे और प्रोकैरियोट्स में मीजोसोम पे, और उसके ऑक्सीडेशन के दौरान इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन के फ्लो की वजह से और जो प्रोटॉन निकला उसके वजह से वहां पे भी रेड-, उसके रेड्यूस्ड कोएंजाइम के, अ, अ, ऑक्सीडेशन प्रोसेस के दौरान फाइनली प्रोटॉन ग्रेडियंट ही जमा किया जाता है, और प्रोटॉन ग्रेडियंट जमा करके एटीपी का सिंथेसिस किया जाता है। प्रोसेस कहलाता है केमियोस्मोसिस। दोनों में केमियोस्मोसिस हो रहा है, दोनों में प्रोटॉन का ग्रेडियंट जमा बड़ा हो रहा है। बट कहानी कहां से शुरू हुई, नाम इस बेसिस पे पड़ा है। इसकी कहानी शुरू हुई लाइट से, इसलिए नाम पड़ा Photophosphorylation. और इसकी कहानी एक्चुअल में शुरू यहां से हुई, ऑक्सीडेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड से। एक्चुअल में वहां से कहानी शुरू हुई है। ये ऑक्सीडाइज्ड हुआ तो ये रिड्यूस कंपोनेंट बना, बाद में इसका भी ऑक्सीडेशन हुआ तब जाके फाइनली प्रोटॉन ग्रेडियंट का जमावड़ा हुआ, उससे एटीपी का सिंथेसिस हुआ। तो कहानी एक्चुअल में यहाँ से शुरू हुई, इसलिए नाम पड़ा Oxidative-phosphorylation. ये मैंने ओवरव्यू दिया है। बोलो क्या अब आपको समझ में आया कि आप फोटोसिंथेसिस में और सेलुलर रेस्पिरेशन में पढ़ क्या लेते हो? अभी आपने पढ़ा नहीं है, लेकिन इतना आपको आभास हो गया होगा कि आपने ये चीज समझा तो पहली बार है कि आप पढ़ते क्या हो। जो पढ़ा होगा उनको तो बात पक्का पता होगा, मंडी मंडी में पढ़े होंगे, इधर उधर मुंह मारे होंगे कहीं ना कहीं। तीन तरीके ही फॉस्फोराइलेशन है पूरी दुनिया में, पूरे लिविंग वर्ल्ड में, substrate level, photophosphorylation, oxidative phosphorylation. और तीनों की चर्चा आगे पूरे चैप्टर में होनी है। तो मैंने एक ओवरव्यू, एक भूमिका बांधा है बस, ठीक है। तो अब आप क्या करो, इसका भी पॉइंट एक बार नोट्स में रीड कर लेना, मैं दिखा देता हूँ, सारा पॉइंट मैंने ऑलरेडी नोट्स में लिख के दिया हुआ है, ठीक है। ये है, ठीक है, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन पता ही दिया, ये देखो, है ना, पूरी बात है, ठीक है। जो बता रहा हूँ पूरा एकदम एकदम कंठस्थ याद होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, मैंने क्या दोनों में क्या चाहिए, एंजाइम चाहिए, एटीपी सिंथेस। एक बात और बता देता हूँ कि इसका जो एटीपी सिंथेस होता है ना, वो जो जैसे थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन या क्रोमेटोफोर पर वहीं पर लोकेटेड होता है, तो इसके एटीपी सिंथेस एक्चुअली देखो एक मॉलिक्यूल होता है जिसको F naught F one particle कहते हैं, ठीक है, इस टाइप का होता है, आगे बताऊंगा स्ट्रक्चर में, इस टाइप का होता है, ध्यान से देखना, इस टाइप का होता है, ठीक है, इस टाइप। इस पूरे को बोलते हैं F naught, sorry F one, F one, और इसको बोलते हैं एफ नॉट. बीच का पार्टिकल होता है स्टॉप, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इस दौरान, इस दौरान ये यहां पर प्रोटॉन का जमावड़ा होता है, एक मिनट, ठीक है, हाँ क्या बोला मैंने, इस दौरान यहाँ पे प्रोटॉन का जमावड़ा होता है, ये प्रोटॉन को यहां से लीक करा के इधर निकाला जाता है प्रोटॉन को, और इस पे यहाँ पे F naught, sorry F one का जो हेड पार्टिकल है वहां पे होता है एटीपी सिंथेज एंजाइम। ये क्या है, एटीपी सिंथेज एंजाइम, ये लो, ये एटीपी सिंथेज। तो ये जब प्रोटॉन इधर से गुजरता है ना, तो उसमें इतनी एनर्जी होती है कि एटीपी सिंथेज का कंफर्मेशनल चेंज करा देता है और इसमें एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को जोड़ देता है वो, वो एनर्जी की वजह से, और एटीपी का सिंथेसिस हो जाता है। इसी तरीके से यहां पर भी होता है और यहां पर भी होता है। बस इसका जो F naught F one particle है जिसको बोलते हैं एटीपी सिंथेस, वो लोकेटेड है थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में, और इसमें लोकेटेड है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में।
तो इसके F naught F one particle को हम लोग सी एफ वन और सी एफ नॉट कहते हैं। सी का मतलब क्लोरोप्लास्ट, और इसके F naught F one particle को normally F naught F one particle कह देते हैं। सिंपली एम दिखाओ तो सही है, नहीं तो अदरवाइज नहीं दिखाते हैं। यहाँ पे सी दिखा के क्लोरोप्लास्ट बताना चाहते हैं कि क्लोरोप्लास्ट की है। अब आपको सारी समझ, ये सारी बातें फिर से आएगी, ये तो मैं बस कंक्लूड कर रहा हूँ चीजों को, ताकि जब दोबारा आए तो आप चीजों को क्या करो, कोरिलेट कर पाओ। तो ये देख लो, C, C F naught F one particle और F one F one particle, ये सारी बातें आप पढ़ लेना, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। और अब मैं चलता हूं, अब यहां तक अगर कोई डाउट हो तो आप पहले पूछ लो, फिर मैं अगले, अगले टॉपिक पे चलता हूं। Atiq,
No sir.
Rajeshwari,
No sir.
Riva,
No sir.
Srishti का शायद नेटवर्क पुअर है, उसका साउंड सिंबल तक नहीं दिख रहा है। चलो हाँ, अब हम लेते हैं एक टॉपिक, और वो टॉपिक है, पहले मैं बताऊंगा आपको, अ, सेल मेम्ब्रेन किन किन चीजों के लिए परमिएबल होती है। और ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, डायरेक्ट क्वेश्चन तो खैर आता ही है, कभी कभी आता है, लेकिन इससे पूरे दोनों चैप्टर में कंसेप्ट काम आने वाला है। आपको मैंने सेल बायोलॉजी पढ़ाया है और आपको मैंने सिखाया है सेल मेम्ब्रेन मतलब biological membrane is not freely permeable, it is selectively permeable. याद है? इट इज सेमी परमिएबल कहना भी सही नहीं है, सबसे ज्यादा अच्छा वर्ड है सेलेक्टिवली परमिएबल। चीजों को चुन चुन के आने जाने देता है, ठीक है, सेलेक्टिवली परमिएबल। सवाल है कि हमारे इन दोनों चैप्टर में कुछ सेलेक्टिविटी काम आने वाला है, इसीलिए मैंने आपके सामने कुछ लिस्ट बनाया है कि हमारा सेल मेम्ब्रेन, हमारा मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म का सेल मेम्ब्रेन किन किन चीजों के लिए परमिएबल है, किन किन चीजों के लिए परमिएबल नहीं है। सुन लेना कान खोल के। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है। और सुनो, रिड्यूस्ड कोएंजाइम के लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है। और सुनो, most of the organic compound के लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज, इसके लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है। Most of the inorganic compound के लिए सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है। आप बोलोगे फिर परमिएबल किसके लिए? तो पहले तो ये सुन लो ना, इन चीजों के लिए परमिएबल नहीं है, कई चीजों के लिए परमिएबल है। PGA phosphoglyceric acid, PGAL phosphoglyceraldehyde, DHAP dihydroxyacetone phosphate, glycerol, malate, aspartate, succinate, fumarate, इन सब चीजों के लिए परमिएबल है। इसका एक लिस्ट है आपके सामने, ये लिस्ट आप क्या करो, याद कर लो। याद कर लोगे तो इजी हो जाएगा, चीजें इजी हो जाएगी। जो मैंने बोला वही लिखा हुआ है कि सेलेक्टिवली परमिएबल किन के लिए है और किन के लिए नहीं है, ठीक है। मतलब स-, जो परमिएबल इम्परमिएबल है, electron, proton, reduced coenzyme, most of organic compound, most of किन के परमिएबल है, वो एक लिस्ट है। आप इतना कम से कम याद रख लो कि इनके लिए परमिएबल, इससे हमारा दो चैप्टर का काम हो जाता है, फोटोसिंथेसिस और सेल, और चैप्टर बिल्कुल आसान हो जाता है। फिर, फिर चीजें मतलब कंसेप्चुअली आप समझने लगते हो, रटते नहीं हो कि ये वाला शटल चलेगा वो वाला नहीं चलेगा, शटल सिस्टम चलाई क्यों, लोग वगैरह रटा रहे हैं, कह रहे हैं तीन बजे सुबह उठ के छत पे दौड़ लगाओ और याद करो, याद हो जाएगा, सुबह याद करने से याद होता है। अरे भाई याद करने वाली चीज याद की जाती है ना, समझने वाली चीजें थोड़ी याद की जाती है।
तो इसको ये चीज याद कर लो ना, ये चीज याद कर लो ना किसके लिए परमिएबल है, बाकी शटल सिस्टम एक बार में समझ जाओगे, एक झटके में समझ जाओगे। अब मैं एक सवाल आपसे खड़ा करता हूं कि जिनके लिए चीजें परमिएबल नहीं है, सेल मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं है, और अगर वो चीजें हमारे सेल मेम्ब्रेन के अंदर जरूरत है या फिर अंदर बना और बाहर जरूरत है, मगर सेल मेम्ब्रेन तो परमिएबल नहीं है ना। Are you getting my point? मैं क्या कह रहा हूं, सेल मेम्ब्रेन परमिएबल तो नहीं है ना, क्या करें, क्या करें बोलो? इसके लिए होता है हमारे सेल मेम्ब्रेन में कैरियर। अब आया कंसेप्ट कैरियर। इसके लिए सेल मेम्ब्रेन में कैरियर लगा होता है। जिनके लिए परमिएबल है उनके लिए तो कैरियर की कोई जरूरत ही नहीं है ना, परमिएबल उनके लिए ऑलरेडी पोर वोर लगा हुआ है, चैनल है या फिर कैरियर प्रोटीन उनके लिए भी है, तो वो परमिएबिलिटी को दर्शा रहा है। लेकिन जिनके लिए परमिएबल है, व्हाट अबाउट दैट? तो सुन लो कान खोल के, भगवान ने सारा इंतजाम करके भेजा यार, उसके लिए भगवान ने सेल मेम्ब्रेन में कैरियर लगा दिया, और वो प्रोटीन, कैरियर प्रोटीन है, वो इंट्रिंसिक भी हो सकते हैं और एक्सट्रिंसिक भी हो सकते हैं। अब ये इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक क्या होता है, ये सब सवाल मेरे से मत पूछ लेना, ऑलरेडी सेल बायोलॉजी में समय लगा के पढ़ाया हूँ कि अगर सेल मेम्ब्रेन में धसा हुआ हो, चाहे वो पार्शली हो या टोटली हो, इंट्रिंसिक प्रोटीन है, इंट्रिंसिक कैरियर प्रोटीन है, धसा हुआ नहीं हो, सुपरफिशियली रखा हुआ हो, चाहे वो साइटोसोलिक साइड हो या नॉन साइटोसोलिक साइड हो, मतलब आउटर साइड हो, दोनों ही साइड अगर रखे हुए हैं तो वो एक्सट्रिंसिक है, वो धसे हुए नहीं है सेल मेम्ब्रेन तो एक्सट्रिंसिक है। तो कैरियर प्रोटीन एक्सट्रिंसिक भी हो सकता है और इंट्रिंसिक भी हो सकता है। हाँ, मेजोरिटी केस में इंट्रिंसिक होता है, एक सच बात है, ठीक है। तो वो कैरियर प्रोटीन ही ऐसे सबस्टांस, ऐसे सबस्टांस के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं अक्रॉस द सेल मेम्ब्रेन, जो सबस्टांस इम्परमिएबल है सेल मेम्ब्रेन के लिए। तो आप बोलोगे सर जब सबस्टांस इम्परमिएबल है तो फिर वो क्या कैरियर क्या कर लेगा सर, क्या कर लेगा कैरियर? तो मेरी बात समझो, आपको लेटर भेजना है पाकिस्तान, और हिंदुस्तान के लोग पाकिस्तान नहीं आ सकते और पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान नहीं आ सकते, मतलब हिंदुस्तान के लोग पाकिस्तान नहीं जा सकते और पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान नहीं आ सकते। क्यों? क्योंकि बॉर्डर उनके लिए इम्परमिएबल है। समझना बड़ी बात ध्यान से, बॉर्डर उनके लिए इम्परमिएबल है। लेकिन बॉर्डर को जब इम्परमिएबिलिटी डिसाइड की गई तो उसी दौरान बॉर्डर पे कुछ ऐसे लोग तैनात किए गए पाकिस्तान की तरफ से भी और हिंदुस्तान की तरफ से भी, जो जमीन है वहां पे, कि अगर पाकिस्तान के लोगों को कुछ हिंदुस्तान में इंफॉर्मेशन भेजना है तो वो अपने सैनिक को वहां पे दे, उसके सैनिक हमारे सैनिक को देंगे और हमारे सैनिक हमारे आम जनता को दे देगी। और अगर हिंदुस्तान से कोई इंफॉर्मेशन पाकिस्तान भेजना है तो हिंदुस्तान की आम जनता हिंदुस्तान के सैनिक को देगी, वो पाकिस्तान के सैनिक को देंगे और वो पाकिस्तान के सैनिक वहां के आम जनता को दे देगी। अब मुझे बताओ, वो लेटर तो परमिएबल नहीं था ना?
वो लेटर जो लेके जिसको जिसने लेटर लिखा वो आदमी तो आ जा नहीं सकता था, लेकिन मुझे बताओ इंफॉर्मेशन कन्वे हो गया कि नहीं हो गया? इंफॉर्मेशन पास आउट हो गया कि नहीं बॉर्डर से? यस और नो? ट्रांसपोर्ट हुआ कि नहीं इंफॉर्मेशन का? बिल्कुल हुआ है, लेकिन वो इंफॉर्मेशन को कैरी आउट करने वाले, उस पर्टिकुलर थिंग्स को कैरी आउट करने वाले चीजों का ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ, इंफॉर्मेशन का ट्रांसपोर्ट हो गया। कैसे हुआ समय आने पे सब बता दूंगा, आने दो समय। यानी कि जो देखो जिसके लिए परमिएबिलिटी है उनके लिए तो सोचनी है ना, उनके लिए सोचनी नहीं है। डायरेक्ट बॉर्डर, बॉर्डर क्रॉस करो, चले जाओ उधर, उधर से आना है इधर आ जाओ। जिनके लिए परमिएबल नहीं है उनके लिए भगवान ने कैरियर प्रोटीन लगा के। अब ये जब बात आया है कैरियर का, तो कैरियर से रिलेटेड एक कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूं जो हमारे इन दोनों चैप्टर में काम आने वाला है, that is electron transport system. Basically electron transport system electron carrier का सिक्वेंशियल अरेंजमेंट है। दोनों चैप्टर में काम आने वाला है, फोटोसिंथेसिस में भी और सेल रेस्पिरेशन में। ईटीएस, कोई पूछे व्हाट इज ईटीएस, तो ETS is nothing, it is the sequential arrangement of electron carrier. जिसकी इलेक्ट्रॉन खाने की भूख ज्यादा है उसको आगे रखो, जिसको, अ, सॉरी, जिसके इलेक्ट्रॉन खाने की भूख कम है उनको आगे रखो, जिनको इलेक्ट्रॉन खाने की भूख ज्यादा है उसको पीछे की तरफ रखो, फाइनल इलेक्ट्रॉन उनके तक पहुंच जाएगा। ठीक है साहब, तो इलेक्ट्रॉन कैरियर की सीक्वेंशियल अरेंजमेंट ईटीएस है। अब जब भी आज के बाद मैं बोलूं इलेक्ट्रॉन कैरियर, तो मैं सच बता रहा हूं आपके भेजे में जब भी बोलूंगा मैं electron carrier, at a time आपके दिमाग में पांच बात जरूर आनी चाहिए। पांच बातें ब्रह्मास्त्र दे रहा हूं मैं, पांच बातें ब्रह्मास्त्र है दोनों चैप्टर के लिए। जब भी बोलूं मैं इलेक्ट्रॉन कैरियर, सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए इलेक्ट्रॉन कैरियर पूरी दुनिया में दो ही जगह मिलेगा, पूरे लिविंग वर्ल्ड में दो ही जगह मिलेगा। एक तो ऐसी जगह मिलेगा जहां के जहां होना है Photophosphorylation, एक ऐसी जगह मिलेगा जहां होना Oxidative-phosphorylation. बोलो Photophosphorylation होना है कहाँ पे? यूकैरियोट्स में होना है थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन, ग्रेना की थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पर, और प्रोकैरियोट में होना है क्रोमेटोफोर पे। Oxidative-phosphorylation कहाँ होना है? इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे यूकैरियोट्स में, और प्रोकैरियोट में होना है मीसोसोम। बस एक जगह ये, मतलब कि इन दोनों को मिला के बोला मैंने यूकैरियोट प्रोकैरियोट को, एक जगह ये और एक जगह ये। पूरे लिविंग वर्ल्ड में दो ही जगह इलेक्ट्रॉन कैरियर। जब भी मैं बोलूं इलेक्ट्रॉन कैरियर, लोकेशन तुरंत दिमाग में आना चाहिए, दो ही जगह होता है इलेक्ट्रॉन कैरियर और कहीं नहीं होता पूरे बायोलॉजिकल वर्ल्ड में। एक बात हुई। फिर दूसरा बात क्या दिमाग में आना चाहिए, जैसे ही बोलूं मैं इलेक्ट्रॉन कैरियर, तुरंत दिमाग में आना चाहिए केमिकली इलेक्ट्रॉन कैरियर और कंजुगेटेड प्रोटीन। तुरंत दिमाग कंजुगेटेड, अब कंजुगेटेड प्रोटीन मतलब समझ लो प्रोटीन के साथ कुछ नॉन प्रोटीन पार्ट। और जब ये आपके दिमाग में आएगा carrier, carrier protein are, electron carrier are conjugated protein and its non protein part is metal ion. दिमाग में क्या आना चाहिए, किसके साथ प्रोटीन के साथ नॉन प्रोटीन पार्ट अटैच है और वो non protein part metal ion है। और जब भी दिमाग में आएगा मेटल आयन, इलेक्ट्रॉन कैरियर का मेटल आयन ज्यादातर जगह आयरन प्लस थ्री होता है, एफ प्लस थ्री ज्यादातर इलेक्ट्रॉन कैरियर में है। आप एफ एम, एफ एम एन को उठा लो, आप आयरन सल्फर प्रोटीन को उठा लो, आप फेरोड्यूसिंग रेड्यूसिंग सब्सटेंस को उठा लो, फेरोडॉक्सिन रेड्यूसिंग सब्सटेंस एफआरएस को उठा लो, आप साइटोक्रोम एफ को उठा लो, साइटोक्रोम बी को उठा लो, बी आर को उठा लो, किसी को उठा लो आप। मेजोरिटी में जो इलेक्ट्रॉन कैरियर में आयरन मेटल आयन होता है, आयरन प्लस थ्री होता है। हाँ, कुछ ऐसे भी इलेक्ट्रॉन कैरियर हमारे पास हैं लिविंग वर्ल्ड में जहां पर एफई प्लस थ्री नहीं होता है इलेक्ट्रॉन कैरियर। तो कौन होता है? होता है कॉपर प्लस टू। कौन होता है? कॉपर प्लस टू। और जिसमें कॉपर प्लस टू होता है वो नीट का फेवरेट क्वेश्चन होता है और वो बार बार इसको पूछता है। और वो दो ही एग्जाम्पल है आपके लेवल पे, दो ही एग्जाम्पल है। एक है प्लास्टोसाइनिन और एक है cytochrome A one A three. Plastocyanin, cyano word से नाम आने थे, साइनो मतलब कॉपर प्लस टू, और साइटोक्रोम ए वन और साइटोक्रोम ए थ्री आपको पता होगा ये कहाँ होता है, बताया पहले भी, माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन पे, एकदम लास्ट में जो एकदम टर्मिनल ऑक्सीडेशन होता है, के प्रेजेंस में मेटाबॉलिक वाटर बनता है वहां पे। और इस प्लास्टोसाइनिन कहाँ होता है? क्लोरोप्लास्ट में। तो पहली बात, आप अगर ये भूल जाओ कि प्लास्टोसाइनिन और cytochrome A one A three में कौन कहाँ होता है, तो ऐसे याद रखना, प्लास्टोसाइनिन में साइनिन, प्लास्टो पीसी लिखो शॉर्ट में तो सी आ रहा है, plastocyanin chloroplast, C for chloroplast. अब कह रहे हैं cytochrome A one A three में भी तो सी आ रहा है, तो cytochrome A one A A three में स्टार्टिंग में सी आ रहा है। मैंने ऐसे याद रखा है, देखो मैंने ऐसे याद रखा है कि प्लास्टोसाइनिन, प्लास्टो मतलब plastid, no sorry sorry cyanin trick से याद नहीं रखा मैंने, ऐसे याद रखा है, सॉरी सॉरी सॉरी, प्लास्टो मतलब प्लास्टिड, तो chloroplast is a type of plastid, तो वो मिलेगा प्लास्टोसाइनिन मिलेगा प्लास्टिड मतलब क्लोरोप्लास्ट में। वो भी कहाँ मिलेगा? अब आपको पता है क्लोरोप्लास्ट के जो थाइलाकॉइड वाली मेम्ब्रेन है उसमें मिलेगा प्लास्टोसाइनिन। अब आता है cytochrome A one A three, इसमें भी कॉपर प्लस टू ही होता है मेटल आयन, वो कहाँ मिलेगा? तो ये मिलता है माइटोकॉन्ड्रियल यूटीएस में, ये बात पहले से पता है। अब आपको जैसे पता रखना है, ये दोनों बात आपको पता रखना है, मैंने ट्रिक भी आपको बता दिया। तो मैंने क्या कहा, पहला बात क्या ध्यान में आना चाहिए कि कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है, मतलब कि पहला बात क्या पता होना चाहिए कि दो ही जगह मिलता है। दूसरा बात क्या पता होना चाहिए, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है। तीसरा बात, तीसरा बात ये पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन कैरियर भले ही इलेक्ट्रॉन कैरियर हो, बट एट अ टाइम एक इलेक्ट्रॉन कैरियर एक ही इलेक्ट्रॉन का कैरी करता, एक ही इलेक्ट्रॉन को कैरी करता है, चाहे वो किसी भी प्रकार का इलेक्ट्रॉन कैरियर हो, चाहे उसका metal ion iron plus three हो, चाहे उसका metal ion copper plus two हो, कोई भी हो, इलेक्ट्रॉन कैरियर एक बार में एक, एक बार में एक। आप देख लो ना, मैंने रिएक्शन लिख के दिखा दिया है। अगर इलेक्ट्रॉन कैरियर में एफई प्लस थ्री है तो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, बनेगा आयरन प्लस टू, वो किसी अगले कैरियर को इलेक्ट्रॉन देगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा फिर से आयरन प्लस थ्री में। आप देख लो, एक बार में एक ही इलेक्ट्रॉन। ऐसे ही कॉपर प्लस टू में भी देख लो, एक बार में एक ही इलेक्ट्रॉन।
तो तीसरा बात तो क्या ध्यान रखना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन कैरियर एक बार में एक ही इलेक्ट्रॉन को कैरी करता है। चौथा बात, ये इलेक्ट्रॉन कैरियर इलेक्ट्रॉन कैरियर है साहब, मजाक नहीं। ये इलेक्ट्रॉन कैरियर जहां भी मिल रहा है मेम्ब्रेन सिस्टम में, वो मेम्ब्रेन सिस्टम का एक खास हिस्सा है। और आपको मैं बता दूं, ये उस मेम्ब्रेन सिस्टम का इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक, मोस्टली इंट्रिंसिक ही होता है, इंट्रिंसिक प्रोटीन है। हाँ, कुछ कुछ एक्सट्रिंसिक भी है, जैसे मैंने भी आपको बोला एक्सट्रिंसिक भी होते हैं, मेजॉरिटी इंट्रिंसिक है। अब जो इंट्रिंसिक है वो तो साइटो सेल मेम्ब्रेन में धसे हुए हैं, वो तो मूवेबल नहीं होंगे, वो इमोबाइल होंगे, लेकिन वो इलेक्ट्रॉन का कैरी कर देंगे। कैसे करेंगे अभी आप देखना, ज्यादातर इंट्रिंसिक वाले ही है। लेकिन जो एक्सट्रिंसिक है, मतलब सेल के सरफेस पर यूं ही रखा हुआ है, मतलब सेल के सरफेस पर लूजली अटैच्ड है, सेल के सरफेस पर है, तो चूंकि वो सेल मेम्ब्रेन से लूजली अटैच्ड है, एम्बेडेड नहीं है उसमें, तो पता क्या करता है, सपोज करो कि सपोज करो कि ये है और ये है, ये दोनों क्या है, ये दोनों क्या है, ये दोनों इंट्रिंसिक इलेक्ट्रॉन कैरियर है, और इनके बीच में, इनके बीच में एक क्या है, इन दोनों के बीच में एक क्या है, सरफेस पर, ऐसे समझो, इन दोनों के बीच में क्या है, एक्सट्रिंसिक इलेक्ट्रॉन कैरियर। तो ये भाई साहब क्या करते हैं, इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट कराने का काम करते हैं। ये इन, इनसे इलेक्ट्रॉन लिए और मोबाइल नेचर के हैं ये, तो ये फ्लिप फ्लॉप करके फिर इधर आ गए, या फिर सेल मेम्ब्रेन के across outer side to inner side इस टाइप से फ्लिप फ्लॉप करके इधर आ गए। मतलब जो एक्सट्रिंसिक है, चूंकि वो सेल मेम्ब्रेन के साथ लूजली अटैच्ड है, टाइटली बाइंडेड नहीं है, तो वो आराम से फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट भी कर लेते हैं, लेटरल मूवमेंट भी कर लेते हैं। ये मूवमेंट करके, ज्यादातर फ्लिप फ्लॉप मूवमेंट ही होता है, ये मूवमेंट करके भाई साहब इंट्रिंसिक इलेक्ट्रॉन कैरियर के बीच में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट करा रहे होते हैं और इलेक्ट्रॉन कैरियर की तरह कर रहे होते हैं। और मेजोरिटी तो खैर इंट्रिंसिक ही होते हैं। फिर से वही सवाल, जो एक्सट्रिंसिक होते हैं ये एपीएमटी का क्वेश्चन होते हैं, और कौन है तो सुन लो ध्यान से। अभी मैंने जो आपको उधर बताया था एक प्लास्टोसाइनिन, वो तो है ही सही, इसके साथ प्लास्टोक्विनोन भी है। और मैं आपको बता दूं प्लास्टोसाइनिन और प्लास्टोक्विनोन दोनों इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम का हिस्सा है क्लोरोप्लास्ट में। प्लास्टो वर्ड आया यार, यार प्लास्टो वर्ड आते ही क्लोरोप्लास्ट ना, क्लोरोप्लास्ट ना। तो प्लास्टोसाइनिन और प्लास्टोक्विनोन ये दोनों ऐसे इलेक्ट्रॉन कैरियर हैं जो एक्सट्रिंसिक प्रोटीन, ठीक है। इसके अलावा एक इंफॉर्मेशन ये भी कि प्लास्टोसाइनिन ऐसे इलेक्ट्रॉन कैरियर जो एक्सट्रिंसिक तो है ही सही, लेकिन इन भाई साहब का खासियत क्या है कि इसमें मेटल आयन कॉपर प्लस टू। ऐसे ही माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाए जाने वाले, माइटोकॉन्ड्रिया ईटीएस में भी पाए जाने वाले दो ऐसे इलेक्ट्रॉन कैरियर हैं जो एक्सट्रिंसिक हैं, एक है यूबीक्विनोन और एक है साइटोक्रोम सी। ये सारी बातें आपको आगे काम आएगी, यूबीक्विनोन एंड साइटोक्रोम सी। तो ये चारों एग्जांपल आप किसमें याद रखोगे, एक्सट्रिंसिक इलेक्ट्रॉन कैरियर। इसके अलावा सभी इलेक्ट्रॉन कैरियर इंट्रिंसिक है, लिखने की कोई जरूरत नहीं। तो ये बात चौथा बात। पांचवा बात क्या जाना चाहिए, मेजोरिटी इलेक्ट्रॉन कैरियर, नाम से पता चला electron carrier, majority electron carrier electron carrier ही होते हैं।
लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉन कैरियर इलेक्ट्रॉन के साथ साथ प्रोटॉन को भी कैरी करते हैं, मतलब वो हाइड्रोजन कैरियर है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों का कैरियर है। और उसमें दो एग्जाम्पल है आपके लिए, तीन एग्जाम्पल है। एक तो क्लोरोप्लास्ट के, वही प्लास्टोक्विनोन, और दो माइटोकॉन्ड्रिया के, एक यूबिक्विनोन और एक F M N, flavomononucleotide, F M N. अभी मैंने जो भी बोला है लास्ट में तीन पॉइंट, मुझे पता है आप दस बार लिखोगे तो आपको याद हो जाएगा, लेकिन अगर याद हो जाएगा तो यकीन मानिए कि आपका आगे का पूरा चैप्टर आसान हो जाएगा, पूरी तरीके से आसान हो जाएगा। मैं रिपीट करता हूं फिर से, आज के बाद जब भी आपको सुनाई पड़े इलेक्ट्रॉन कैरियर, पांच बातें दिमाग में आनी चाहिए। पहला, इलेक्ट्रॉन कैरियर, इलेक्ट्रॉन कैरियर जैसे बोला दुनिया में दो जगह होता है, एक माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस पर और एक क्लोरोप्लास्ट ईटीएस पर। माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस प्रोकैरियोट्स में कहाँ, यूकैरियोट्स में कहाँ आपको पता है। प्रोकैरियोट्स में मीजोसोम, यूकैरियोट्स में inner mitochondrial membrane. Chloroplast ETS में तो क्लोरोप्लास्ट तो केवल यूकैरियोट्स में होगा ग्रेना, इसके अलावा यूकैरियोट प्रोकैरियोट्स में इसके मतलब क्लोरोप्लास्ट वाला बात तो केवल यूकैरियोट में सही होगा, प्रोकैरियोट्स में इसका बदले क्या है, क्रोमेटोफोर, सिंपल। फिर इसके अलावा दूसरा पॉइंट की कंजुगेटेड प्रोटीन है, कंजुगेटेड प्रोटीन है तो इसका नॉन प्रोटीन मेटल आयन है, मेजोरिटी में आयरन प्लस थ्री है, कुछ में कॉपर प्लस टू है, और वो कौन है तो प्लास्टोसाइनिन है, प्लास्टोसाइनिन क्लोरोप्लास्ट वाले में है, और cytochrome A one A three mitochondria. तीसरा की इलेक्ट्रॉन कैरियर एक बार में एक ही इलेक्ट्रॉन का कैरी करता है, दुनिया का हर इलेक्ट्रॉन कैरियर। चौथा की स्ट्रक्चरल प्रोटीन, स्ट्रक्चर कंस्टिट्यूएंट है ये सेल मेम्ब्रेन का, मोस्टली इंट्रिंसिक है, कुछ एक्सट्रिंसिक भी है, और जो एक्सट्रिंसिक है, एक्सट्रिंसिक है वो मोबाइल होते हैं, इंट्रिंसिक इलेक्ट्रॉन कैरियर के बीच में इलेक्ट्रॉन को कैरी करते हैं, मोबिलिटी सोर्स दिखाते हैं। चार एग्जांपल, दो क्लोरोप्लास्ट ईटीएस में, दो माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस में, प्लास्टोक्विनोन प्लास्टोसाइनिन क्लोरोप्लास्ट में, यूबिक्विनोन साइटोक्रोम सी ये माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस में। इलेक्ट्रॉन कैरियर तो मोस्टली इलेक्ट्रॉन कैरियर ही होते हैं, लेकिन कुछ इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन कैरियर दोनों ही होते हैं। एक हो गए क्लोरोप्लास्ट ईटीएस में प्लास्टोक्विनोन, और दो हो गए माइटोकॉन्ड्रियल ईटीएस में यूबिक्विनोन और FMN. This is all about basic concepts for photosynthesis and cellular respiration. यकीन कीजिए अगर आपको ये चीजें समझ में आ गई, मतलब आप फोटोसिंथेसिस और सेलुलर रेस्पिरेशन को चुटकियों में उड़ा देंगे। मतलब सवाल देखते ही आप कहेंगे इसका आंसर ये होगा। और कंसेप्चुअली, कंसेप्चुअली कहेंगे, सबसे बड़ी बात तो ये है, कंसेप्चुअली कहेंगे। चलो आप बताओ कि इसमें कोई दिक्कत है तो पूछ लो। अतीक,
No sir.
हाँ, राजेश्वरी,
No sir.
Ribha, Ribha, आवाज नहीं आ रहा है। सृष्टि, हाँ सृष्टि,
No sir.
चलिए तो यहाँ पे कंसेप्ट खत्म हुआ हमारा बेसिक कंसेप्ट कल से स्टार्ट करेंगे फोटोसिंथेसिस। कई सारे कंसेप्ट आपके उल्टे पुल्टे हैं। फोटोसिंथेसिस दिन में होता है, रात में होता है, क्यों नहीं होता है, बहुत सारी चीजें आपकी कंसेप्ट उल्टी पुल्टी है, ठीक है। इन सारे कंसेप्ट को समय आ गया है सही करने का। बहुत सारी चीजें आपको गलत पढ़ाया गया पहले, समय आ गया है सही करने का। गलत मतलब गलत, पढ़ाने वाला कोई भी हो, समझ रहे समझ रहे क्या कहा जा रहा है? गलत मतलब गलत, पढ़ाने वाला कोई भी हो आपको। हो सकता है आप मंडी में पढ़े हो, हो सकता है महिला शिक्षक से पढ़े हो, कहीं पे भी पढ़े हो, बहुत चीजें आपको गलत पढ़ाई गई है। ये मुझे कैसे पता चला? इतने दिन से पढ़ा रहा हूँ तो बच्चे मिलते हैं ना यार, जब जवाब देते हैं तो पता चल जाता है क्या इनको परोसा गया है, चलता है पता क्या परोसा गया है, तब पता चल जाता है या तो मंडी से उठ के आए हैं या तो महिला शिक्षक से पढ़ के आए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे महिला शिक्षक ऐसे ही होते हैं, ज्यादातर ऐसे ही ज्ञान बांट रहे हैं, ऐसे बाल करने वाले, है ना। तो कई सारे कंसेप्ट आपका सही किया जाएगा यहाँ पे, आपको पता चलेगा मैं किस कंसेप्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि आप भी उल्टी ही करोगे तब आपको बताऊंगा कि इस उल्टी का दवा क्या है। फोटोसिंथेसिस में खास करके कई सारे कंसेप्ट उल्टे पुल्टे हैं आपके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अ, अच्छा ये एंजाइम को होमवर्क नहीं दिया है ना, अच्छा ठीक है, दे देते हैं होमवर्क एंजाइम का। अच्छा किसने एंजाइम अभी तक बैकअप नहीं किया जिनका होली की वजह से छूटा? हाँ भाई रिभा, क्या कितना बचा है?
कंप्लीट नहीं हुआ है।
अच्छा कब होगा ये? अगले साल?
नहीं हो जाएगा।
कब?
एक दो दिन में।
एक दो दिन में अगर होगा तो फिर आपको फोटोसिंथेसिस नहीं समझ आने वाला है, चैप्टर स्टार्ट।
सर वैसे लेक्चर देखे थे लेकिन बीस तारीख वाला मेरा छूटा हुआ है।
हम्म, और ऐसे ही छूटा ही रह जाएगा, मैं कह रहा हूँ ना आपको छूटा ही रह जाएगा, वो छूटा ही रह जाएगा। हाँ सृष्टि बताओ कहाँ तक देखे? आवाज नहीं आ रहा है, आवाज नहीं आ रहा है, नेटवर्क प्रॉब्लम है। राजेश्वरी कंप्लीट हुआ?
यस सर कंप्लीट हो गया सर। एलो मतलब लास्ट का दो सर बस बचा है उसका, हो गया सारा।
बाकी बच्चे देखो अभी भी होली मना रहे हैं, बताओ रंग उतरने वाला है होली का रंग छूट गया लगभग, और बाकी बच्चे अभी रंग छुटा रहे हैं घर पे बैठ के। बताओ बताओ क्या हो सकता है? मैंने क्या बोला, इन, इनका कोरोना कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। चला गया कोरोना बेचारा, उन्हीं सब लोगों से डरा के डर के गया है कोरोना, उनसे डर के चला गया कि भाई मैं गलत जगह आ गया हूँ, उन्हीं लोगों से डर के भागा है कोरोना ना।
बताओ, अभी तक वो होली मना रहे हैं, ऑनलाइन क्लास में भी होली मना रहे हैं, कहाँ से सिलेक्शन हो जाएगा? सिलेक्शन होना ना होना बात की बात है, कंसेप्ट भी तो स्ट्रांग हो जाए यार कम से कम। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।